महामना को प्रणाम करता हूँ, माशारदे को प्रणाम करता हूँ, इस प्रांगण में उपस्थित सभी चेतना के उन्नयन की साधनाम लगे साधकों को मेरा साधर प्रणाम, मैं शिवम पाठक, आप सभी का अनुश, एक कविता आपके समख प्रसुत करता हूँ, सुनियेगा, कि राष्ट्र धर्म पंथ चिन राष्ट्र धर्म पंथ चिन हर मनुष्य है विभिन भगवा हरा रंग श्वेत चाहे हो जाती निम्न द्रिष्टी सब की नेक है अनेक है और राम ततेक के एक है कि पद प्रताप मेरू है कि पद प्रताप मेरू है पकारे पक सुमेरू है चरण कमल विशिष्ट है प्रस्तर जो अपशिष्ट है वे भी तर जाते हैं जब राम के शरण आते हैं कि रजनी के श्याम रंग रजनी के श्याम रंग दिनकर के ग्रण भंग तेज पुंज है अपार राहू भी रह जाता दंग शक्र चाप में विलीन रंग घर एक है द्रिष्टी सब की नेक है अनेक है और राम ततेक के एक है कि सबरी की तपस्या के सूप नखा यथा वेश्या के काग चपल के नेपथ्य नील नल के वे ही प्रतिष्ठान है और धैर्यता जिनकी नारद शालीनता में जिनका कद हिमावन से भी महान है उनके पुन्य का था में लगता कहां टेक है कि द्रिष्टी सब की नेक है अनेक है और राम प्रते के एक है गजल के कुछ अशार देखियेगा कि सफर में जाम और अंजाम मेरा सफर में जाम और अंजाम मेरा डगर भी और सुभ और शाम मेरा और वो तो लगता है कल को ये कहेगी कि वो तो लगता है कल को ये कहेगी तुम्हारे दिल पे होगा नाम मेरा और जहन में भक्त सा कुछ पल रहा है मेरा सब कुछ सभी का राम मेरा और समय तो आज का बदला है पाठक यू बापू और ना थू राम मेरा और एक मुक्तक देखेगा कि जिन्दगी का तराना है सम्हाल कर इश्क दिल से निभाना है सम्हाल कर आशिकी के सफर में है अडचन बहुत आशिकी के सफर में है अडचन बहुत राह में ये जमाना है सम्हाल कर ना हाथ में ना बात में कुछ खास मिल रहा उसका मेरा ना ही कोई आवास मिल रहा मैं सोचता था उसके दिल में होगा कुछ मगर खाली मेरा किरदार उसके पास मिल रहा अभी गर इश्क होगा तो रवानी बीत जाएगी बुड़ा पे में महबत फिर कहानी बीत जाएगी हमें मनजूर है तनहाई का आलम जवानी में कि हमें मनजूर है तनहाई का आलम जवानी में लिखेंगे गीत गजलें तो जवानी बीत जाएगी झाल झाल झाल